असलाम अलेकुम रहमतिल्लाइ बरकातू मैलो दोस्तों कैसे हैं आप उम्मीद है आप सभी खैरियस से होंगे मैं हूँ आपका दोस्त मुहम्मद मुकीम शेख और इस वक्त हम मौजूद है हिंदल वली खाजा गरीब नमाज बाबा की बारगाहे में आज हम आपको दिखाएंगे कि अजमेर शरीब दरगा में सर पर पगड़ी क्यों बांदी जाती है और मजार शरीब से निकाला गया संदल सेयद फैसल चिस्ती सहब ने किस तरह जायरिनों को खिलाया और कोरोना के ये नई गाइडलाइन के बारे में सेयद फैसल चिस्ती सहब ने क्या कहा और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें जिससे गरीब नमाज के चाहने वाले जो किसी भी वज़ा से वारगाहे गरीब नमाज में नहीं पहुँश सके है उन तक ये वीडियो पहुश सके और वो भी दौाओं में सामिल हो सके आप देख रहे हैं सेयद फैसल चिस्ती सहब जो यहां के खादिम है किस तरह जाहरीनों को मजार सरीब से निकाला गया संदल लोगों को खिला रहे हैं और लोग बहुत ही अकीदत के साथ महुपत के साथ संदल को खा रहे हैं यह बहुत ही नसीब वानों को संदल मिलता है अज़रत मैं लें तुमारी दल्ल थोड़ा मुखोलो मुखोलो अगरो यह और वो अलग थोड़ी है यह की तो संदल की यह बहुत है अगरो प्रेम कि आपने अब लगाद भी आपने जो पगड़ी पहिनाई है तो बहुत से लोग लोगों को जानकारी नहीं कि इसको सर से उतारने के बाद कहा रखना चाहिए और इसके क्या-क्या फाइदे हैं कैसे बहुत सारी वह बता ही जरुसके बरें ये हुदूर गरीब नवास की बारगाह की चड़ी हुई छोटी चादरे हैं जो हम आने वाले जाहिरीन को रुकसती के वक्त सर पर बांद के और खैरियस से अपने घर पे अपने मुकाम पर पहुँचे और फिर उसको वो अदब और एहतराम के साथ अपने घर में सेफ में रखें रहमत के लिए बरकत के लिए गरीब नवास के दरबार की रहमत बरकत की देखे हजरत ने भी रहमतों और बरकतों वाली चादर बांद के साथ बुलाएं हुदूर खरीब नवाज के उर्स मुबारक में तमाम आशिक आ सकते हैं जो भी गाइड लाइन पहले थी वो अप चेंज हो गई है दर्बार खरीब नवाज जाहिरीन के लिए हर वक्त खुला हुआ है कोई रिस्टिक्शन कोई प्रॉब्लम नहीं है कोई प को खुशियों के साथ बुलाएं कि मुहम्मद मुकीम शेख बंबई से वजूर खरीब नवास की खिदमत में हाजर है जो कुछ भी खरीब नवास की बारगाह की यहां से दुआ हैं और हाजरी के वीडियो जाती हैं यह आप सब तक पहुचाते हैं और अब जब यह यहां आ कुछ रखें ताकि आप शेयर करेंगे तो जैदा से जैदा लोगों की हाजरी हो सकीगी मौला इनकी इस खिदमत को कुबूल करें हमारी दूआ हमेशा इनके साथ ही मौला सलामत रखें आप